Manisha food kitchen में आप सबका स्वागत है। अगर चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब कर ले, साथ में लाइक और बेल आइकन का बटन भी ज़रूर दबाएँ। आपने चिकन तो अलग अलग तरीके से बनाकर खाया होगा, पर एक बार इस तरीके से भी ज़रूर बनाकर खाएँ। bhuna chicken बहुत ही खाने में टेस्टी लगता है। इसको बनाने के लिए मैंने चिकन लिया है, यहाँ मैंने चिकन लिया है 800 ग्राम। इसमें डाल देंगे लहसुन अदरक का पेस्ट एक चम्मच। अब इसको डालेंगे एक नींबू का रस। अब मसालों को अच्छे से लगा देंगे चिकन के ऊपर, लहसुन अदरक के को अच्छे से लगा लें लहसुन अदरक के मसाले को चिकन को। और इसमें डालेंगे थोड़ा सा नमक। नमक को भी अच्छे से लगा लेंगे चिकन के ऊपर। और इसको मैरिनेट करने के, के बाद इसको आधे घंटे के लिए रख दें। मसालों में मैंने लिया है तेज़पत्ता, काली मिर्च, लौंग, इलायची, जीरा, दालचीनी और सूखी लाल मिर्च। इनको गरम तेल में डाल देंगे। जब मसाले भुन जाए तो इसमें डाल देंगे बारीक कटा हुआ प्याज। यहाँ मैंने दो बड़े प्याज लिए हैं। प्याज को अच्छी तरह से भूनेंगे हम। प्याज को अच्छी तरह से भून लें। अभी हमारा प्याज भुना नहीं है, इसको अच्छी तरह से भूनेंगे। प्याज हमारा अच्छी तरह से भुन चुका है। अब इसमें डाल देंगे कटे हुए टमाटर। टमाटर यहाँ पर मैंने दो टमाटर लिए हैं बड़े बड़े। अब इनको भी मसाले के साथ भूनेंगे। अब इसमें डाल देंगे लहसुन अदरक का पेस्ट, इसको भी साथ में भून लें। टमाटर को अच्छे से भून लें। टमाटर सॉफ्ट हो चुके तो इनको मैश कर लेंगे। मसाला हमारा अच्छी तरह से भुन चुका है। अब इसमें डाल देंगे चिकन जो हमने मैरिनेट किया था, सारा चिकन डाल दें। इसका जो पानी बचेगा उसको फेंक देना, उसको नहीं डालना है हमें। अब इसको चिकन को अच्छे से मसाले के साथ पकाएंगे, अच्छी तरह भून लें। जब चिकन को हम भूनेंगे तो चिकन अपना पानी छोड़ेगा, तो इसको हमें अच्छे से फ्राई करना है, भूनना है मसाले के साथ। आप देख रहे हैं चिकन अब हमारा थोड़ा थोड़ा भुनने लगा है। इसको हमें जब तक भूनना है जब तक कि मसाला अच्छे से तेल ना छोड़ दे। मसाला हमारा अच्छी तरह से भुन चुका है, चिकन भी। और इस पर डाल देंगे हल्दी पाउडर, लाल मिर्च, थोड़ी सी कश्मीरी लाल मिर्च, और डालेंगे धनिया पाउडर दो चम्मच, और इसमें डालेंगे नमक स्वाद के अनुसार। अब मसालों को अच्छे से मिक्स कर लेंगे, चिकन और मसालों को अच्छे से मिक्स कर लें।
अच्छी तरह से मिक्स कर लें मसालों को। मसाले अच्छे से मिक्स हो चुके हैं हमारे। अब इसको मैंने आधे एक मिनट के लिए भी मैंने और भून लिया मसाले के साथ चिकन को। मसाला अच्छे से हमारा भुन चुका है, मसाले ने तेल भी छोड़ दिया है। अब इसमें डाल देंगे हम दही। दही मैं पाँच चम्मच डाल रही हूँ या आधी कटोरी डाल दें। दही को भी अच्छे से मिक्स कर लेंगे चिकन के साथ। बस दही को हमें मिक्स करना है अच्छे से। गैस को कम कर लेंगे। दही को अच्छी तरह से मिक्स कर लें। दही हमारे अच्छे से मिक्स हो चुकी है। चिकन को पीसों को नीचे दबा दें थोड़ा थोड़ा। अब इसमें डाल देंगे थोड़ा सा पानी, थोड़ा सा डाल रही हूँ, बिल्कुल ज़रा सा। अब इसको ढककर पक पकने देंगे आठ दस मिनट के लिए, जब तक कि चिकन अंदर तक पकना जाए हमारा। सब्ज़ी अब हमारी बन चुकी है, सब्ज़ी को मिक्स कर लेंगे एक बार। आप चाहें तो इसको और भी सूखा बना लें, पानी ज़रा सा डालें। अब इसमें डाल देंगे गरम मसाला पाउडर आधा चम्मच। अब इसको मिक्स कर लेंगे और तैयार है हमारा bhuna chicken. एक बार ज़रूर बनाकर देखें आप भी इस तरीके से bhuna chicken. बहुत ही खाने में टेस्टी लगता है। अगर वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक और शेयर करना ना भूलें।